नमस्कार दोस्तों, पूरे देश में media का जो हाल है वो हम सब देख ही रहे होंगे। Media टीआरपी रेस में इतना ज़्यादा मशहूर हो गई है कि उसको देश के संबंधित जो विषय हैं उसको दिख ही नहीं रहा है। कंगना, रिया, फलाना ढिकाना, सारे इरेलीवेंट चीज़ें जो आपसे संबंधित नहीं है। लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है कि वो एक ही चीज़ को ऐसे दिखाते हैं ग्लैमरस तरीके से कि आप भी उसमें फंस जाते हैं। और आप देखिए, अब जो चैनल इस तरह के बकवास चीज़ें दिखा रहे हैं उसको नंबर वन आप बना देते हैं। चलिए, इस पर कोई बात नहीं, लेकिन हाँ, जो हम और आपकी तकलीफ़ें हैं उसको मेन स्ट्रीम media नहीं दिखाएगी। आज उसी पर मैं बात करना चाहता हूँ। मैं बात करना चाहता हूँ महंगाई के ऊपर। अब मैं खुद कल सब्जी लाने गया, मैंने देखा कि जो सब्जियाँ हम लोग किलो के हिसाब से लेते थे अब पाव के हिसाब से लेना पड़ रहा है। मसलन कि टमाटर बीस रुपये पाव, बैगन पंद्रह रुपये पाव, गोभी बीस रुपये पाव। ऐसी कोई सब्जी नहीं थी दोस्तों कि जिसे हम किलो के हिसाब से ख़रीद सकें। मुझे याद है कि बीस से पच्चीस रुपये में दो किलो आलू लेके आता था, आज पैंतीस रुपये किलो आलू है, तीस रुपये प्याज है। मैं बहुत अचंभित रहता हूँ and I feel really pain कि उनकी जो लोग रिक्शा चलाते हैं, जिनकी कमाई बिल्कुल ख़त्म हो गई इस pandemic में, वो लोग बेचारे क्या खाते होंगे। ये जो बड़े बड़े सो कॉल्ड media हाउसेस है, ये सब चीज़ों पर बात भी नहीं करेंगे। मुझे नहीं पता है कि inflation रेट भी इतना कम क्यों है, पता नहीं क्या जादू होता है इन इन आंकड़ों में। लेकिन जो धरातल की सच्चाई है, I am just talking about that, कि लोगों को बहुत पीड़ा हो रही है। सरकारों, चाहे वो राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार हो, मैं हाथ जोड़कर विनती करूंगा कि आप प्लीज़ महंगाई पर नियंत्रण डालिए, क्योंकि लोगों के पास पैसे बिल्कुल नहीं हैं। जो भी पैसे रखे हुए थे वो pandemic के दौरान, लॉकडाउन के दौरान वो खा चुके हैं। ये संघर्ष वाला समय है, ऐसे समय में आप साथ दीजिए आम जनता का, खासकर कमज़ोर वर्ग का। Media, मानता हूँ कि media आप पर दबाव नहीं बना रही है, मानता हूँ कि media भटक चुका है, लेकिन सरकार होने के नाते आपका कर्तव्य बनता है कि आप बाज़ार पर नियंत्रण कीजिए, बाज़ार पर नज़र रखिए कि कौन चीज़ कितना महंगा है और कितना सस्ता है। बताने की ज़रूरत नहीं है जीडीपी की हालत क्या है, तेईस परसेंट नीचे चला गया, बताइए, माइनस ट्वेंटी थ्री। बताने की ज़रूरत नहीं कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट क्या है इस देश की। तो दोस्तों, जॉब नहीं है आम जनता के पास। अभी जिन लोगों की तीस हज़ार सैलरी थी वो आप जॉब लेने जा रहे हैं तो उनको पंद्रह हज़ार ऑफर हो रहा है। ऐसे में आप कैसे एक्सपेक्ट करते हैं कि वे राशन और ज़रूरी चीज़ें और साग सब्जी खरीद सके?
इसलिए मोदी जी से विनती है, सरकार हर राज्यों की मुख्यमंत्री से विनती है, कृपया इन विषयों पर ध्यान दीजिए, महंगाई पर ध्यान दीजिए, जॉब क्रिएट कीजिए, ताकि लोगों की जीवन फिर से सही ट्रैक पर आ जाए। आप नहीं करेंगे तो कौन करेगा? दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए। जो स्वतंत्र आवाज़ हैं, चाहे मेरा चैनल हो या किसी का भी हो, उनको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, उनको उनको हिम्मत दीजिए, उनको मजबूत कीजिए। क्योंकि मेन स्ट्रीम media ये सब वो कंगना, रिया, फलाना ढिकाना जो बकवास की चीज़ें हैं, उन विषयों पर बात कर रहे हैं, जिसका आपसे और आपके बच्चों की ज़िंदगी से कोई लेना देना नहीं है। बात होनी चाहिए थी pandemic के ऊपर। अभी भी डेली हज़ार लोग मर रहे हैं दोस्तों, और अब तो पंचानवे हज़ार से लाख तक का आंकड़ा डेली पर डे आ रहा है। सोचिए कि भारत कितने गंभीर समय से गुजर रहा है, कितने आ, मुश्किल समय से गुजर रहा है, यह मुद्दा कितना गंभीर है, लेकिन इस पर बात नहीं हो रही है। ये तो बस खुश नसीबी हम लोगों की, हम भारतीयों की, हमारी इम्यूनिटी थोड़ा अच्छा है, लेकिन इसका भी क्रेडिट सरकारें ले रही है कि मृत्यु दर कम है, मृत्यु दर कम है इंडिया में, mortality rate is very low. अरे mortality mortality rate is low because of the immunity that is given by the nature to the Indians, not because of the government. अगर government कोई दवाई देती है आम जनता को जिससे कि इम्यूनिटी बूस्ट होता तो मैं मानता हाँ चलो आप अच्छा काम कर रहे हैं, चलिए कोई बात नहीं। लेकिन महंगाई और ये जो बेरोजगारी है, इस पर बहुत बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है, बहुत काम करने की ज़रूरत है। हिम्मत बढ़ाइए जो भी कॉर्पोरेट जगत के लोग हैं, जो एमएससी के लोग हैं, जो व्यापारी लोग हैं, ट्रेडर्स हैं, सरकारों को चाहिए उनसे बात करने की, उनको हिम्मत बढ़ाने की, ताकि वो लोग भी अच्छी सैलरी ऑफर कर सके। आज के लिए इतना ही दोस्तों, thank you so much, thank you.